नमस्कार दर्शकों आप देखें दिन्वेशक्ति न्यूस मैं हूँ अनुबो पर्मा शुरुआज करते हैं इस वक्ती खास ख़वर के साथ इस कूटी से कोचिंग जारे ही छात्रा को टेक्टर नमारी टक्कर, मौके पर ही ददनाक मोत आपको बताते चले गर्से कोचिंग सेंटर जारे ही एक छात्रा की मौला चंपदीव मंदर के पास टेक्टर ट्रॉली से भ्रंथ होने से छात्रा की मृत्यू हो गई है गहल चात्रा को जब आज पास की लोग प्राइवट होस्पेडम लेकर गई तो वहाँ उन्होंने भर्ती करने से इंकार कर गया इसके अबास समदाइक स्वास्तकेन ले जाये गया जहाँ पर उसकी मृत्यू गोशित होई फ्राट्र जानकरी के अनुसाब गानिबाग करोनी निवासी कुमारी शिवांगी पांडे 24 वर्स उम्र पुत्री मनोज पांडे गानिबाग इस्थित अपने आवास से पंजाबी करोनी इस्थित वेलियंट कोचिंग सेंटर पर पढ़ाने जा रही थी जब वह चंपा देल मंदिर के पास पहुंची तो सामने से आ रही टेक्टर ट्रॉली से स्कूटी की भ्रंग हो जाने के कारण वह सड़क पर गिर गई और टेक्टर का पहिया उतर जाने से गंबी रूप से घहलो वह आसपास के लिए उप्चार ही तु प्राविट नर्सिंग होंगे लेकर डाक्टरों ने उसे बर्दी करने से मना कर दिया इसके बाद उसे उप्चार के लिए समुझाइक स्वास लिए जहां उसकी मौत हो गई गटना की सूतना पाकर पडितनों में कोहरा मच गया मिर्थक के पिता मनोज पांडे अपनी पतनी के साथ अस्पताल पहुंचे और गटना के बारे में जानकारी प्रात की पुलिस ने सब का पंच नावा भर कर उसे पोस्ट माटम हेतु बिजनोर भीज दिया है ट्रेक्टर चालक को पुलिस ने अपनी हिरासम ने ले लिया है कोतवाली प्रिभारी निरेख्षक ने बताया कि पोस्ट माटम के बाद घटना की रिपोर्ट दर्थ की जाएगी परिजनों ने बताया कि कुमारी शिवांगी पांडे पढ़ने में बहुत होश्यार थी उसने बीटिसी बीएड वे यूपी टी आईटी की परिक्षा क्वालिफाई कर ली थी और वे वे सूपर टैट की त्यारी कर रही थी तुमारी शिवांगी अपनी पढ़ाई करने के सास्ता कोचिंग सेंटर भी क्लास लेती थी परंतु परिजनों को क्या मालूम था कि आज उनके परिवार का एक ऐसा दुख का पहाल तोटे पड़ेगा हिंदु युवा वाईनी के मंदल प्रिवाली डाक्टर एंडिपी सिंग ने एस्पिताल पहुंच कर मनोश पांडे से वारता की और उन्हें धंडस बताने बताते हुए हर प्रिकार का सयोग देने का आशवर्षन दिया देखिए हमारे सयोगी नीरेश पाल की ये रिपोर् पिटिया जुकि जो मौत हुई है कौन सी किलास की छात्रा थी है मैं यह तो कि कोचिंग जा रही थी किस चीज की रेककर लगने से मौत हुई इसकी थाने में तैरी देती है आपने आपने तैरी लिए